हाँ प्यारी बच्छों ट्रांजिस्टर या द्यान दीजेए एक बार पढ़ा हुए है रिपीट क्लास सल रही है दोरा रहे हैं यह आप सभी जान नहीं हूँ एक बार पढ़ा लिखा चुके हैं दोरा रहे हैं इसलिए ऐसे पढ़िए जिससे समझ में आया है तो प्यारी बच्छों ट्रांजिस्टर देखें गरब अमेरिका के तीन प्रसिद्ध ग्यानी विलियम साकले जान वर्डिंग और व्राटे ध्यान दीजेगा सिटाजी विलिय बिलियम साकले जान बर्डिंग और ब्राटे अमेरिका के तीन प्रसिद्ध ग्यानिक बिलियम साकले जान वर्डिंग और ब्राटे इन तिनों बैग्यानिकों ने मिलकर दो पीयन संदेडायों को जोड़कर तीन टर्मिनल वाली एक ऐसे युकती बनाई जो ट्रायोट वाल्ड की तरह ब्यवार करती थी उस युक्ति को तार्जिस्टर कहा गया एक बार उसी है अमेरिकन मैग्जानिक बिलियम साकने जान परेटिन ब्रातें ने मिल करके एक दो पियम संधिटावडों को जोड करके एक तीन तर्मिनल वाली ऐसे युक्ति बनाई ज तो ट्रायोट वाल्ड की तरह ब्यवार करती थी और जिसे जो है टांजिस्टर का आगे और बच्चों टांजिस्टर में चार पांच खासियत थी जिने आप रते रहोगे तो टांजिस्टर की विश्यस्ता हो जाएगी ने पहले टीन टर्मिनल होंगे दुनिया का प्रतेग transistor तीन टर्मिनल युक्त होगा तीन ओट टर्मिनल के नाम EBC होते हैं किसी भी transistor में तीन टर्मिनल EBC Emitter, Base, Collector माने सर्जक, अधार और संगराहत तेन terminal होते हैं दुनिया के किसी भी प्रकार के transistor में इसके बात बेटा, धुनिया का प्रतेग प्रकार का tajishtre, जितने भी प्रकार की tajishtre बन सकते हैं, उने में जो है, ई में ज्यादा असुद्धी होती है, C की बजाएं, मतलब उत्रसर्जक वाले तांजिस्टर में, संगराहक वाले तांजिस्टर की अपेच्छा, अधिक अ ताजिश्चर में संग्राहक का आकार जादा होता है उत्सर्जक वाले आकार की अपेश्चा मतलब बेटा कोई भी ताजिश्चर अगर बनेगा तो उसमें उत्सर्जक वाला जो अर्धचालक रहेगा वो जादा सुध रहेगा संग्राहक वाला अर्धचालक का बचुद रहे दुनिया का कोई भीू दॉनिस्टर बनेगा, तो उठ्चजत को और अध्वार संदी, अभ़िनती पलग की जाएगे। आर्दिया के प्रतेश व्यक्ताइक के टांजिस्टर में अधार और संग्राव संधी पस्ष अमिनसी बजट के जाएगी और यह अर्ब कार के टांजिस्टर की 156 खासियत रहें कोई भी टर्मिनल में किसी भी टर्मिनल में उत्सर्जक्ट अन्हार और संग्राग तीन टर्मिनल होते हैं दुनिया के प्रतेग प्रकार के टांजिस्टर में उत्सर्जक्ट वाले अर्चालक में संग्राग वाले अर्चालक के पेच्छा अधिक अजुद्धी रहती है दुनिया के प्रते प्रकार के टांजिस्टर में संग्राहक का आकार उत्शजक वल्य अच्छालक के पेचा अधीक बड़े अकार में होता है अब बचों हम अपने अध्र में सवर्णता हैं तो दो ब्रकार के टांजिस्टर बनाते हैं द्याराग दो प्रकार के ट्रांजिस्टर द्याराग दो प्रकार के होते हैं ध्यार से देखिए ट्रांजिस्टर ट्रांजिस्टर दो प्रकार के होते हैं अध्यार में सरलता है तो ट्रांजिस्टर को गुड़ों के अधार पर दो भागों में बाता गया है दो प्रकार के ताजिस्टर होते हैं, ध्यास देखिएगा, पी यंपी ताजिस्टर, यंपी यंपी ताजिस्टर, प्यारे साथियों, दोनों मैं से कोई एक ताजिस्टर, फर्वास इक्जाम पे पूछा जाता है, चैप्टर की महत्फों टापिक चल रहा है, तो यहां आप बताना चाहेंगे, पी यंपी ताजिस्टर, यंपी ताजिस्टर, दोनों एक प्रकार के उपकरण हैं, और जब टाजिस्टर का एक साथ वालब, दैन जीजे का सभी लोग, पी यंपी टाजिस्टर, नाम से असपष्ट है बेटा, कि इसकी जो है रचना बन जाएं तो इसके बार इन समझा सकते हो, यहां पहले पी है, फिर एन है, फिर पी है, इसका मतलब यहां एक ऐसा टाजिस्टर है, इसके आज़ेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगें जबकि यहां आधार होना चाहिए और पिपी है मारे संग्राहक उत्सर्जक अधार संग्राहक एई पीजी ऐसे होता है तो पर दाजाल पेट दो वाचर जिस्टर जिसमें अधारं पीन टाइप की अधार्यरी दोपी कोilly जिसमें तो पीन पी अधार्यर कैहलाता है इधर के लिए और जब पीन पी ताजिस्टर की फीगर बनाएंगे तो दिमाख में याद रखते तानिटर की पांचों खासियत, उत्सर्जक ज्यादा असलियत, संग्राः ज्यादा बड़ा कार, उत्सर्जक और अधार अग्रभनती, अधार अधार अचंग्राः पासंग्रती, दीजादा खासियत which are in our mind and then set up, दीजादा खासियत और बनाई PNP तानिटर, ओके, देखे ज मज़ा नहीं है सित्ता है तो यहां गाउर से देखियेगा, एक PNP तानिटर की फोटो बना रहे है, PNP तानिटर में एक P टाइप का अर्धुचालक होता है, और EN ताइप का अर्धुचालक बहुत ही पतला होता है, P-Tाइप का अर्धुचालक का अकार यह संग्राहत वाले यहां पर गुरह सुलवात में E, फिर B, फिर C, उत्सर्दक रुपी अर्धुचालक जादा सुद होता है, और P-Tाइप का है, इसमें होल होंगे, होल की मात्रा इसमें जादा कर दिया, संग्राहत रुपी अर्धिचालग भी P टाइप का है और इसमें भी होल होंगे लेकिन इसमें होल क्लिमाप्रा कम करते रहे हैं और आधार वाला अर्धिचालग E-N टाइप का है किसलिए इसका जो है निर्मार इस तरह से कर दिया यहां पर एक कर्मिलल बना दिये E यहां पर एक कर्मिलल बना दिये C और यहां पर एक कर्मिलल है B यहां E और B के बीज बैठी बनेगी यहां B और C के बीज बैठी बनेगी देखें बच्छों परिभाशा के हिसाब किताब से चलते हैं वर्किंग रिया विद्ध जिस सब समझने आजाएगी परिभाशा के वा तांग रिष्टर एक बार परिभाशा फिर हो जाती है वा तांग डिश्टर जिसमें उतसार्जक इमानुस्षजक और और संघ्राहक पी टाइप के अर्थचालक के बने हो जबकि आधार यह ताइप के अर्थचालक से निर्मित हो उसे ही हम PNP टांजिस्टर का बना सकते हो जिसमें को यह ताइप का अर्थचालक दो पी टाइक के अरफचालकों के बीच समायोजी तो उसे यह पी अन्पी टार्जिस्टर पहते हैं पी अन्पी टार्जिस्टर में उचसर्जग रूपी पी टाइक के अरफचालक में संग्राहाग रूपी पीटाइप के अर्थचालक के पेच्छा अधिक सुद्धी होती है पी अन्पी टाजिस्टर में संग्राहाग रूपी पीटाइप का अर्थचालक उच्छाजग रूपी पीटाइप के अर्थचालक से अधिक बड़ी अकार का होता है ऑर उत्संत और अधार संद्धी अघ्रप्रिटरश पर ऑधार और संग्राथं संधर पर शल कउती हैं तो यहां इन दोनों के बीच अग्रप्रर्प्रत्य है मादे फीप्रिय और ऑ्द्धां से और येय अग्र अबनाती हो गई है यहां आधार और संग्रहत के बीट कौन सी अविलती होती है बेटा पस्य अविलती मारे पी वाला रेर से अयर वाला थांग से अब बच्छों ये हमारी पास पी अपी ताजिच्चा की संग्रचना हो गई कोई दिकर देटा किरिया पे दिनता है जहां से देखियेगा चुकिप पी ताइप का अधिचालग बैटी के धन टर्मिनल से सयोजी थये इसलिए पी ताइप के समस्त होल जो की धन आविचित होते हैं बैटी के धन गुरू से जुड़े होने के करणट इस धन विवाव के और होल का प्रवा इसलिए जो है यन छेत की उर्भोने लगेगा ये बैठी की उर्गमन नहीं करेंगे इनका प्रवा इस तरह से यन छेत की उर्भोगा और यहां यन टाइप का अर्धचालत जो की आधार के रूप मेह बैठी के रिड़ दुरूद से जुड़ा हुगा है इसलिए इसके समस्तलिक्तरान रिड़ दुरूद से प्रतिकर्सित होंगे और इसलिए इनका गमन पीछेत की उर्भोने लगेगा किदर होने लगेगा पीछेत की उर्भोन इस तरह और बचोर संगरहाग रूपी पी टाइप के अर्धचालत का संबंद बैठी के रिड़ दुरूद से है और इसलिए संग्राप उपी पीटाई के अर्चालक के जो फोल होंगे इनकी गती रिड़ विभाव की और आकरस्तर वाली होगी बनी इनकी विशा बैट्री की और होने लगेगी यह हमारी बैट्री वी इबी है और यह वी वी सी कि अब बच्चों मेजर्टी चार्ज करें बहुत संख्यक आविशू का प्रवाह हमने समझा दिया किसी कोई दिक्कत इता समझ में आया कि जो उत्सर्जाग्रूपी पी काईप का अर्थचालक है उसके होल बैक्टी के धन दुरू से प्रतिकासित होंगे बैक्टी को ना करके तरह से तो आप देख रहे हों कि इस तरह से प्लवाह होने लगेगा PNP रा इस्तर में मिजरिटी चार्ज करिया कहिता है अब होगा क्या कि चुकि हमारा जो आधार वाला अर्धचालक है ये बहुत पतली परभुगा है तो उत्सरजग रूपी अर्धचालक के समस्त होल अधार को क्रास करके पार करके संग्रहक वाले अर्धचालक में आकर एकत्र होने लगेंगे मतलब उच्छर्जद उपी अध्चालक के होल का प्रवाह इस अधार को क्रास करके किस में होने लगेगा संग्रहत में होने लगेगा यह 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 क्रास करके संग्रहत में आने लगेगे तो ये जो आधार में येंट टाइप वाले इलेक्टान है ये इन इलेक्टान है इन इलेक्टानों से अगर इनका संपर्क हो जाए बने यहां होल इसे इन छेट को क्रास करके यहां आ रही है अगर इसे इन छेट के इलेक्टानों से इनका संपर्क हो जाए अगर कोई एक होल भी एलेक्टान से मिल जाए तो होल और एलेक्टान दोनों धना और रिर है एक दूसरे को सयोजित हो करके अस्तित्त भी हीर माने एक दूसरे कास्तित समाप कर देंगे और जोगे एक दूसरे कास्तित समाप कर देंगे तो यहाँ पर बच्चो एक होल और एक एलेक्टान की क्या हो जाएगी कमी बन जाएगी एक होल और एक एलेक्टान खतम हो गया तो यहाँ एक होल और एक लेक्टान की कमी बन गई और जैसे ही एक होल और एक लेक्टान की यहाँ कमी बन गती है तुरंक इस उत्साज्य गुरुपी पीटाइटिया रचालक में एक सासरोजग बंद तूड़ जाता है और सासरोजग बंद तूड़ता है तो एक होल और एक हो जाते हैं और आप जानते हो कि इसमें हो रहते ही हैं फÓल जो है अनने लगते हैं फोल की कमी समात्र हो जाती है लेकिन जो इसमें इंट्र गया कुशकि कि एक कारण उसे जुड़ा हुदा रहेlla तो एलेक्त्रान इस धंध्रु के कारण अकरशित होने लगें है तो यहाँ होल में उत्पं इलेक्ट यहाँ पर जो है उज्ब कर दिकनल भर वैक्टर को इंद्द्धी यहाय हैं इसलिए उत्सार्जक वाली धारा आई इए वैक्ति से निकल कर उत्सार्जक की उर्चासी प्राफ्टों की समझ मैं और जब यह निकल कर ध्रू पर समात हो गया तो इसके रुण ध्रू से एक रिक्तार निकलेगा और वह चल करके इस जो है आधार वाले यंग टाइकर चल है और वहा है कि अलेक्तार के गज़ा के बिनाला वाले तो लिक्तार वख उसको हो जो है पहली लिख ऑब इस तेया की स्कूला एं अब बच्शों यह इतना कहानी के लियरओगई आई ई और आई बी की दिशा निर्दारित हो गई अब यहां जान रहे हैं कि जो हमारा अधार और संग्रहाद पस्यमिनती पर है यहां पर संग्रहाद रूपी या धचालक के पी काई जो है उसके होल बैटी के रिल दुड क्यों राकर सीथ हो रहे हैं तो जैसे ही कोई होल यह निकल कर उसको खुदाजीन चल देता है इधर की लिए ओके अब इलेक्टरान बैटारिया से निकल कर जो है संग्रहाद की और चल आए तो धाना तो उल्पी दिसा में बलेगी और आप समझ रहे हो कि जब जो है इलेक्टरान यहां से पाइदा हुआ और निकल करके जो है सं कमी बन गई तो तुरंट फिर से यहां एक साथ सरुजग बंद तूड़ जाता है और जब यहां से साथ सरुजग बंद तूड़ता है तो एक होल और एक लिक्टरान होते हैं आप जान रहे हो कि होल आधार को क्रास करके संग्रहाद में पहुच जाएंगे संग्रहाद में बनी हुई होल की कमी समाप्त हो जाएगी और इस तरह से प्रक्रिया लगातार होती रहेगी और आप देखोगे कि उस सर्जग धारा ट्रांजिस्टर की ओर इंपनी करेगी और आधार धारा और संग्रहाद धारा के रूप में बाहर निकलेगी और इस तरह से आने वाली धारा आई-ई है और निकलने वाली धारा आई-वी और आई-वी है इसका मतलब आई-ई वराबर आई-वी प्लस आई-वी यह हमारे इस टांजिस्टर का जो है परिणाम है आप कि जो धारा यहां इंट्री कर रही है वह धारा दो धाराओं में सब्सक्राइब हो मिचो जाता है एक गोशन आता है पीए पी डिन डिस्कराइब प्रत्रीदाग्मक्षित्र बन जाएगा यह प्यारे साथियों इसी तरह से यह पी यह तो एक ऐसा टांजिस्टर जिसमें उतसरजक्ट और संड्रहक के रूप में एन टायप की आफ़चालक हो जबकि आधार के रूप में बी टाइक का यह तो उसे ही हम एन पी यह तापि यह तांजिस्टर कहते हैं यन पी यन तांगिस्टेसर अगर बनाना है जिसमें उत्सरजक वा संग्राहच यन टाइप के अधर्षालकों से जब कि अधार पी ताइप के अधर्षालकों से बना होता है लुक वाइक ले यह वहाय तर्मिनल यह हमारा अधार टर्मिनल है और यह हमारा संगरह तर्मिनल है चुकि ये यन पी यन तांजिस्टर है तो इसमें जो है हम जान रहे हैं उत्सरजग रूपी अर्धचालक में यन टाइप का अजचालक होगा अजिक असुदेयुक्त केवल इलेक्टराण इसमें भरे होंगे और जबकि आधार रूपी अर्धचालक में फोल्स भरे होंगे और संग्राद रूपी अर्धचालक में यन टाइप का अज़चालक में इलेक्टराण बरे होंगे फोटू से बिख राह है आप लोगों को कि यह पेएल टांसिटर जब बनाए तो उधच्चालक ओ शब्राद के रूप में कांसां शचालक लिए और आधार के रूप में तर्मिनल भी है और अब यहां पर संधिया मनेंगी गौर से देखिए बेटा हम जानते हैं कुछ सर्जक और अधार अगर अभिन्यती पर रखने का मतलब है यहां पी टाइप वॉला वाइफिंग के धन से और यह टाइप वॉला में इसे और इसे हम पर स्च अभिन्यती पर लगते हैं इसका मतलब रहता यह टाइप वॉला धन से और पी टाइप वॉला इसे यह हमारे जो है यह पी टाइप की संग्राचना होई किसी कोई डाओ समझ में आए एक आए साथ आप जिस्टर जिसमें उसर्जक और संग्राहक यह से पर घिरा होता है उस संग्राण की अर्झा से बने या है उचल्छा और मेना से पंची तो यह द्यान से समंझो क्रिया भिधी बता देख सेट हो जाएगा तो बच्चों चूकि उत्सर्जक वाला और्धचालक के फिर द्यां दिजेगा उत्सर्जक वाला असालग बैट्री के रिल जूरत से दूरा और पुछ颁द के रिल्डूर्स वाले अलेक् से इनका गमन संग्राहत की योर या अधार की योर होने लगेगा कुछ भी आप कह सकते हो इनके गमन के दिज़ाइए और यह फल्वास कि आपक जो पाधारु की भी टाइक का दिचालक है बाइकी के धंदुरू से जुड़ा उदरा है तो इसके होल बाइकी के धंदुरू से कर्चित होंगे और इनका गमन इस तरह से वह रहुआ हैं जोने लगे घिता और tailored के तरफ उने आधार वाला अर्धचानक बहुत पतला रखा गया है इसलिए उत्सरजग रुपी अर्धचानक के इलेक्रान इस आधार को क्रास करते संग्रहक में जा रहे हो और कोई एकाद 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 लेकिन यह चुकी आधार चे तो जो है वैक्ती के धंद्रू की और आने लगें तो इलेक्तान का गमन अधार्वा से वैक्ती की और है तो अधार्वा धारा वैक्ती से अधार की और होगी उल्टी दिसम धारा वैडे लगी लेक्तान आया भात दूरू पर समात हो गया कहो हाँ सची रेल ध्रों से लेक्तान निकल करके फिर से आकर इसमें पहुचकर एलेक्तान की कभी को दूर करेगा एलेक्तान इस वहिंप राम भैज्टी तू सद्यक है इस भाई बहीं पराम यहां से लिखंव से लिखुचपाव है तो यह बैट्टान आप नहीं यहां कहांगी यह लेक्तान में रैक्तान की दढ़र कर आकर सबात होगे तो थारा सब्सक्राइब पाली बैक्टी से संद्रहातियों होगी और तुरत रिड़ से एक लेक्तार निकलेगा और जाटकर इसमें फिरा जाएगा लेक्तार की कमी पूर्ड हो जाएगी इसमें जो होलोवे लेक्तार के अस्तुत समाप्पोने की कानी नहीं होगी यहां दिख रहा है कि आई-ई तानिस क्लिस्टि का अगर प्रसिकात मगश्चित्र बनाना हो तो इसे की के ते वे यह दारह तानिस्टर से वहरे आ रही कि यह QE और आप में टाजिस्टर की कि जिए और आफ समझ हैं पाजिस्टर और टान्जिस्टर ऑफिर्ड की किरिया और ठासर दोलेव सवाइब